Hello ji and welcome to the channel. क्या हाल है आप लोगों के? आज हम पढ़ने वाले हैं ट्वेंटी एट्थ चैप्टर जिसका नाम है पांडवों और कौरवों के सेनापति। कहानी काफी आगे बढ़ चुकी है, तो जिसने पुरानी वीडियोस नहीं देखी भाई देख लो, उसके बिना कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। तो कहानी आगे बढ़ाते हैं। तो श्री कृष्ण उपप्लव्य लौट आए और हस्तिनापुर की चर्चा का हाल पांडवों को सुनाया। युधिष्ठिर जो थे अपने भाइयों से बोले, क्या बोले? भैया अब सेना सुसज्जित करो और व्यूह रचना सुचारू रूप से कर लो। मतलब उन्होंने क्या बोला, युधिष्ठिर ने अपने सारे भाइयों से बोला कि भाइयों, भैया मतलब अपने छोटे भाई को भैया बोलते थे, कि अब तो वक्त आ गया है कि मतलब श्री कृष्ण खुद गए लड़ाई को रोकने, पर तब भी लड़ाई नहीं रुकी। तो अब तो कोई रास्ता बचा ही नहीं है, सब लोग अपनी व्यूह रचना बना लो, लड़ाई की तैयारी कर लो। पांडवों की विशाल सेना को सात हिस्सों में बांट दिया गया। जो पांडवों की सेना थी ना, ये पांच भाइयों की, इनके पास भी बहुत बड़ी सेना हो गई थी। इनको पांच पार्ट्स में बांटा गया, जिसमें कौन-कौन लीडर बने? द्रुपद, विराट, धृष्टद्युम्न, शिखंडी, सात्यति, सात्यकी और चेकितान, और इसके साथ साथ भीमसेन आदि सात महारथी इन सात दलों के नायक बने। ये जो एक्चुअली कितने सात, एक्चुअली पांच बोल दिया मैंने, नहीं सात ही बोला था, तो सात पार्ट्स में डिवाइड करा गया और उन सात के सात पार्ट्स के लीडर ये सारे लोग थे और ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था इन सब ने। अब देखो, अब प्रश्न उठा कि सेनापति किसे बनाया जाए। अब प्रश्न क्या था कि सेनापति कौन बनेगा। सबकी राय ली गई। अंत में युधिष्ठिर ने कहा, सबके जिन जिन वीरों, सबने जिन जिन वीरों के नाम लिए हैं वे सभी सेनापति बनने के योग्य हैं, किंतु अर्जुन की राय मुझे हर दृष्टि से ठीक प्रतीत होती है, मैं उसी का समर्थन करता हूं। धृष्टद्युम्न को ही सारी, सारी सेना का नायक बनाया जाए। तो उसने क्या बोला, जो सबसे बड़े भाई थे उन्होंने बोला देखो सबकी राय सही थी, सबने अच्छे ही लोगों का नाम लिया, लेकिन जो अर्जुन ने बोला है ना भाई मैं भी उस चीज़ से बहुत ही सहमत हूं। तो दो वोट हो गए, इसीलिए धृष्टद्युम्न जो है इसको बनाया जाएगा हमारी सेना का सेनापति। वीर कुमार धृष्टद्युम्न को पांडवों की सेना का नायक बनाया गया और उसका विधिवत अभिषेक किया गया। अभिष-, अभिषेक क्या होता है? पहले पूजा संस्कार होता था एक प्रॉपर, मतलब आप समझ रहे हो ना, जैसे घर में हवन होता है उसी प्रकार हवन होता था, अभिषेक किया गया। अपने कोलाहल से दिशाओं को गूंजा गुंजाती हुई पांडवों की सेना मैदान में आ पहुंची। तो अब ये लड़ाई, पहली बात तो आपको पता है पानीपत में बहुत ही मतलब बहुत हजारों साल पहले ये लड़ाई हुई थी, उस जगह पे इनकी सेना आ पहुंची। अब बात करते हैं दूसरी साइड की। उधर कौरवों की सेना के नायक थे भीष्म पितामह। कौन बने वहां के? भीष्म पितामह बने। भीष्म ने कहा, युद्ध का संचालन करके अपना ऋण अवश्य चुका दूंगा। लड़ाई की घोषणा करते समय मेरी सम्मति किसी ने नहीं ली थी। इसी कारण मैंने निश्चय कर लिया था कि जानबूझकर स्वयं आगे होकर पांडुपुत्रों का वध मैं नहीं करूंगा। कर्ण तुम लोगों का बहुत ही प्यारा है। शुरू से ही वह मेरा तथा मेरी सम्मतियों का विरोध करता आया है। अतः अच्छा हो कि अगर वह सेनापति बन जाए, इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी। तो अब होता क्या है, सिंपल सी बात थी, उधर बना दिया भीष्म को। अब भीष्म ने कहा देखो भाई सिंपल सी बात यह है कि युद्ध में तुम क्या चाहते हो कि मैं अपने आप आगे आ जाऊं, वो मैं साथ दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, मैं अपना जो मेरी ड्यूटी है वो मैं निभाऊंगा। पर यार देखो लड़ाई करते समय तुमने मेरी बात मानी नहीं, अब तुम मुझे ज़बरदस्ती आगे भी भेज रहे हो। भाई मैं नहीं चाहता कि तुम मुझे आगे भेज कर मैं अपने पांडु पुत्रों का वध कर दूं, वो मैं नहीं कर पाऊंगा। और बात रही भाई कर्ण है ना तुम्हारे पास, तो तुम तो कर्ण की बड़ी तारीफ करते थे, तो कर्ण को बनाओ, वो बनेगा तुम्हारा सेनापति। कर्ण का उद्दंड व्यवहार भीष्म को सदा से ही बहुत खटकता रहा है। अब कर्ण जो थे ना वो हमेशा बहुत एंटी रहे हैं पांडवों के, कि अरे मैं हूं तो तुम टेंशन क्यों ले रहे हो, लड़ते हैं। तो कर्ण ने बहुत ही चढ़ा दिया कौरवों को, जिसकी वजह से जो भीष्म पितामह थे ना वो कभी पसंद नहीं करते थे कर्ण को। कर्ण ने भी हट कर लिया था कि जब वह हट कर लिया था मतलब उसने वो बना लिया था, एकदम ईगो पे ले लिया था कि जब तक वो भीष्म जीवित रहेंगे तब तक वह युद्ध भूमि में प्रवेश नहीं करेगा। उसने क्या बोला था कि भैया जब तक ये भीष्म पितामह जिंदा है तब तक तो भैया मैं युद्ध भूमि में आऊंगा ही नहीं। भीष्म के मारे जाने के बाद ही वह लड़ाई में भाग लेगा और केवल अर्जुन को ही मारेगा। और ये प्रॉमिस उसने किसको किया था? अपनी कुंती माता को किया था। जब कुंती माता ने बताया था कि भाई तुम मेरे ही बेटे हो और वो भी मेरा ही बेटा है, तो तुम सब भाई भाई हो, क्यों लड़ रहे हो? तो उसने बोला था ठीक है कोई नहीं, अब आपका पांच बेटे हैं, पांच के पांच रहेंगे, या तो मैं मरूंगा या अर्जुन मरेगा। दुर्योधन ने सब सोच समझकर पितामह भीष्म की शर्त मान ली और उन्हीं को सेनापति नियुक्त किया, किनको? भीष्म पितामह को। फलतः कर्ण तब तक के लिए युद्ध से विरत रहा। पर बात बस इतनी थी कि बन तो गया आपका कर्ण, बट तब तक वो आएगा नहीं जब तक भीष्म पितामह मारे नहीं जाएंगे। तो ये रूल उसने बना लिया था। अब पितामह के नायकत्व में कौरव सेना समुद्र की भांति लहरें मारती हुई कुरुक्षेत्र की ओर प्रवाहित हुई। <coughs> सॉरी, तो भाई पितामह की नायकत्व मतलब पितामह बन गए क्या, वहां के लीडर। नायकत्व मतलब उनकी लीडरशिप के अंदर कौरवों की जो सेना थी, ऐसा लग रहा था कि समुद्र की लहर है, इतनी तेजी से, बहुत तेजी से वो कुरुक्षेत्र में आ पहुंची। इधर युद्ध की तैयारियां हो रही थी और उधर एक रोज कौन, बलराम पांडवों की छावनी में एकाएक जा पहुंचे। तो अब एक तरफ तो ये हो रहा था, श्री कृष्ण के जो बड़े भाई थे बलराम, वो पहुंचे पांडवों की छावनी, मतलब पांडवों का जहां रहने सहने की जगह थी। बलराम जी ने अपने बड़े बूढ़े विराट राज और द्रुपद राज को विधिवत प्रणाम किया। तो जितने भी वहां बड़े थे और द्रुपद राज जो द्रौपदी के फादर थे, द्रुपद राज कहते थे जिनको, उनको प्रणाम किया, क्योंकि ऑफकोर्स वो लोग बड़े थे।
और धर्मराज के पास बैठ गए। अब धर्मराज कहते कैसे? युधिष्ठिर को धर्मराज कहा जाता है। वो बोले, कितनी ही बार मैंने कृष्ण को कहा था कि हमारे लिए तो पांडव और कौरव दोनों ही एक समान हैं, इसमें हमें बी इसमें हमें बीच में पड़ने की आवश्यकता नहीं है। पर कृष्ण ने मेरी बात नहीं मानी। अर्जुन के प्रति उसका इतना स्नेह है कि उसने तुम्हारे पक्ष में रहकर युद्ध करना भी स्वीकार कर लिया। जिस तरफ कृष्ण हो उसके विपक्ष मैं भला कैसे जाऊं? भीम और दुर्योधन दोनों ने ही मुझसे गदा युद्ध सीखा है, दोनों ने ही दोनों ही मेरे शिष्य हैं, दोनों पर मेरा एक जैसा प्यार है। इन दोनों कुरुवंशियों को कुरुवंशियों को यूं मैं आपस में लड़ते मरते देखना मुझे बहुत सहन नहीं होता है। लड़ो तुम लोग, परंतु ये सब देखने के लिए मैं यहाँ नहीं रह सकता हूँ। मुझे अब संसार से विराग हो गया है, अतः मैं जा रहा हूँ। तो इस समय पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना घटी महाभारत के इस पूरी कहानी में। होता क्या है, अब आपको ये तो पता है ना कि श्री कृष्ण जो थे वो विष्णु का अवतार थे और विष्णु के साथ हमेशा उनका शेषनाग रहता है। तो जो बलराम थे वो बने थे शेषनाग का रूप लेके वो धरती पर आए थे। ये आपको बैक स्टोरी है, ठीक है। तो अब जब वो वहां पहुंचते हैं तो बलराम जी क्या बोलते हैं कि भाई देखो, कितनी बार मैंने श्री कृष्ण जो मेरा छोटा भाई है तो उसको समझाया कि भाई ये दोनों हमारे लिए बराबर हैं, इनकी लड़ाई में मत पड़ो, मत जाओ। मगर श्री कृष्ण अर्जुन को इतना प्यार करते थे कि वो एक तरफ हो गए कि भाई ठीक है, मेरी सारी सेना ले जाओ, फिर भी मैं तो अर्जुन की तरफ से लड़ूंगा। ये हो गया। तो अब भाई जिधर कृष्ण उधर मैं, मैं अलग कैसे हो सकता हूँ। पर सबसे बड़ी बात, भीम जो इधर है, किधर, पांडवों में, और उधर दुर्योधन जो उधर का लीडर है मेन, इन दोनों को गदा चलाना मैंने सिखाया है, ये दोनों मेरे शिष्य हैं, तो मैं दोनों को ऐसे लड़ते मरते नहीं देख सकता। तो मेरा तो समय आ गया है और मैं ये पृथ्वी मतलब अब ये संसार छोड़ के जा रहा हूँ। युद्ध के समय सारे भारतवर्ष में दो ही राजा युद्ध में सम्मिलित नहीं हुए और तटस्थ रहे, एक बलराम और दूसरे भोजकट के राजा रुक्मी। तो पूरे जितना बड़ा उस समय का राज्य था, सिर्फ दो ऐसे राजा थे जो लड़ाई में आए ही नहीं। कौन कौन? एक तो बलराम, जिन्होंने आके बता दिया कि वो क्यों नहीं आए, और दूसरे थे भोजकट जगह के राजा जो थे, जो कि रुक्मी थे। अब रुक्मी की छोटी बहन रुक्मणी श्री कृष्ण की पत्नी थी। कौन? रुक्मणी। कुरुक्षेत्र में होने वाली युद्ध के समाचार सुनकर रुक्मी एक अक्षौहिणी सेना लेकर युद्ध में सम्मिलित होने को गया। उसने सोचा कि अवसर वासुदेव की मित्रता प्राप्त कर लेने के लिए ठीक है। अभी आगे स्टोरी समझते हैं। इसलिए वह पांडवों के पास पहुंचा और अर्जुन से बोला, पांडुपुत्र, आपकी सेना से शत्रु सेना कुछ अधिक मालूम होती है, इसी कारण मैं आपकी सहायता करने आया हूं। ये सुनकर अर्जुन हंसते हुए रुक्मी से बोला, राजन, आप बिना शर्त के सहायता करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है, नहीं तो आपकी जैसी इच्छा। अब सबसे बड़ी बात क्या थी, दो राजा थे जो नहीं थे, जिसमें एक थे रुक्मी। रुक्मी को जब पता चला अरे हम रह गए तो वो भी क्या अपनी सेना लेके वहां पहुंच पड़े। अब भैया पहुंचे तो सही, पर उसके बाद उन्होंने क्या बोला, उनको चालाकी थी, उनको श्री कृष्ण की दोस्ती चाहिए थी कि भाई कृष्ण हमारी साइड हो जाए ऐसा। तो उन्होंने बोला कि देखो ऐसा लगता है कि तुम्हारी जो दूसरी साइड है ना वहाँ ज़्यादा है सेना, तो मैं तुम्हारे लिए सेना लेकर आ गया। ये सुनकर अर्जुन बड़े हंसते हुए बोले कि राजन, आप राजा, अगर आप बिना किसी शर्त के हमारी सहायता करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है, नहीं तो आपकी जो इच्छा। अब ये सुनकर जो रुक्मी था वो बड़ा गुस्सा हो गया ये सुनकर, ठीक है। और सुनकर उसने क्या करा, अपनी सेना लेके दुर्योधन के पास चला गया। रुक्मी ने दुर्योधन से कहा, पांडव मेरी मदद नहीं चाहते, इस कारण मैं आपकी सहायता हेतु आया हूं। तो वो क्या गया, अपनी सेना लेके वहां पहुंच गया तुरंत, रुका ही नहीं। और वहां जाके क्या बोला कि देखो पांडव मेरी मदद नहीं चाहते हैं तो मैं तुम्हारी मदद करने आ गया हूं। अब पांडवों ने जिसकी सहायता स्वीकार नहीं की, हमें उसकी सहायता स्वीकार करने की जरूरत नहीं है। ये कहकर दुर्योधन ने भी रुक्मी को, रुक्मी की सहायता ठुकरा दी। तो दुर्योधन क्या बोला, भाई पांडवों ने जिसकी मदद नहीं ली उसकी मदद हम क्यों लें, तो बस उसने भगा दिया। तो ये रीजन था कि रुक्मी एक लौता ऐसा राजा बन गया जो भैया किसी भी लड़ाई में पार्टिसिपेट कर ही नहीं पाया पूरे उस समय के भारतवर्ष में। बेचारा रुक्मी दोनों तरफ से अपमानित होकर भोजकट वापस लौट गया। रुक्मी कर्तव्य से प्रेरित से प्रेरित होकर नहीं बल्कि अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने के उद्देश्य से कुरुक्षेत्र गया और अपमानित हुआ, क्योंकि वो इसलिए नहीं कि भाई किसी का साथ दे, किसी के लिए लड़े ना, बस मेरी इज्जत बढ़ जाए, मैं जहां भी जाऊं लोग मेरी पूछताछ करें कि भाई देखो ये प्लीज़ हमारी हेल्प करने आ गया, ये चाहता था। कुरुक्षेत्र के मैदान में दोनों तरफ ही सेनाएं लड़ने को तैयार खड़ी थी। उन दोनों की रीति के अनुसार दोनों पक्ष के वीरों ने युद्ध नीति पर चलने की प्रतिज्ञाएं ली। दोनों ने प्रतिज्ञा, जो दोनों साइड से प्रतिज्ञा ली जाती है वो हो गई। कौरवों की सेना की व्यूह रचना देखकर युधिष्ठिर ने अर्जुन को आज्ञा दी, एक जगह सब वीरों को इकट्ठे रहकर लड़ना होगा, अतः सेना को सूची मुख सुई की नोक के समान व्यू में सज्जित करो। तो उसने क्या समझाया कि इन्होंने, तो युधिष्ठिर ने समझाया अर्जुन को कि देखो इनकी जो रचना है वो ऐसी है कि हमें एक साथ एक लाइन बनाकर लड़ना पड़ेगा, एक लाइन बिल्कुल सुई की नोक के समान, वरना क्या हो जाएगा, हम हार जाएंगे। इस प्रकार दोनों पक्षों की सेनाओं की व्यूह रचना हो गई। अर्जुन ने युद्ध के लिए तैयार, अब ये देख लो very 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 important scene है, ठीक है। अब लड़ाई एकदम पीक पर हुए वीरों को देखा तो उसके मन में शंका हुई। अब यहाँ पे बहुत शॉर्ट में आएगा बट समझने वाली चीज़ है ये इंपॉर्टेंट, कि जैसी उसने लड़ाई सजी हुई है, पीछे अपनी सेना खड़ी है, सामने दूसरी सेना खड़ी है, पर एक सेकंड के लिए अर्जुन के मन में ये आ गया कि अरे यार ये तो सब मेरे भाई हैं, मेरे ब्लड रिलेशंस हैं। तो उसके मन में शंका हुई कि हम क्या करने जा रहे हैं। उसने अपनी ये शंका श्री कृष्ण से प्रकट कर दी। अर्जुन ने क्या करा, श्री कृष्ण से कह दिया कि मैं नहीं लड़ पाऊंगा। और ये अब जो श्री कृष्ण उसे समझाएंगे इसी को कहा जाता है आज तक गीता ज्ञान। तब उन्होंने जो चीजें उनको सुनाई, जो कहीं, उसे कहते हैं गीता, जो आज भी लोग पढ़ते हैं। अब सुनो, उसने अपनी शंका श्री कृष्ण से प्रकट कर दी। तब अर्जुन के इस भ्रम को दूर करने के लिए श्री कृष्ण ने कुरुक्षेत्र में जिस कर्म योग का उपदेश दिया वह तो विश्वविख्यात है। ऑफ कोर्स वो क्या है? गीता है। सब लोग इसी की राह देख रहे थे कि कब युद्ध शुरू हो, पर एकाएक पांडव सेना के बीच में हलचल मच गई। देखते हैं क्या हुआ, देखते क्या है कि युधिष्ठिर ने अचानक अपना कवच और धनुष बाण उतार कर रथ पर रख दिया और रथ से उतरकर हाथ जोड़ कौरव सेना की हथियारबंद पंक्तियों चीरते हुए भीष्म की ओर पैदल जा रहे हैं। अब होता क्या है, ये बड़ी खतरनाक चीज़ है कि सब कुछ एकदम तैयार है कि तभी वही पांडव सेना में एकदम हलचल मच गई पांडवों में। होता क्या है, युधिष्ठिर जो कि सबसे मेन है लड़ाई में, उन्होंने अपने सारे जितने कवच कुंडल थे सब उतार कर और अपना धनुष रख कर वो चल दिए किस तरफ, कौरवों की सेना की तरफ, हथियार बंद, जहां भाई सारे हथियार, मतलब इतने हथियार हैं सामने कि कोई चक्कू है, मतलब कुछ भी घुसेड़ दे तो तुम बच नहीं पाओगे। फिर भी वो ऐसे ही उनके बीच से निकल गए और कहाँ गए, भीष्म पितामह की ओर पैदल जाने लगे। बिना सूचना दिए उनको इस प्रकार जाते देखकर दोनों ही पक्ष वाले अचंभे में पड़ गए। अब उन्होंने बिना भाई किसी को बताया नहीं, इन्फॉर्मेशन नहीं दी, तो सब कंफ्यूज हो गई, कर क्या रहे हैं। अर्जुन तुरंत रथ से कूद पड़ा और युधिष्ठिर के पीछे कौरव सेना में घुस गया। अर्जुन क्योंकि भाई भाई था, मेन था, तो अर्जुन भी पीछे पीछे घुस गया कि कहीं मेरे भाई को कुछ हो ना जाए। दूसरे पांडव और श्री कृष्ण भी उनके साथ ही हो लिए। अब इतने में श्री कृष्ण बोले, अर्जुन मैं समझ गया हूं, समझ गया हूं कि महाराज युधिष्ठिर की इच्छा क्या है। कृष्ण तो भाई वही सारी लीला उन्हीं की थी, तो उनको पता था। उन्होंने क्या बोला कि बिना बड़ों की आज्ञा लिए युद्ध करना अनुचित माना जाता है, धर्मराज का उद्देश्य अच्छा ही है। तो भाई वो क्या चाह रहे हैं कि बस वो जाके परमिशन, मतलब एक चरण छूना, एक रिस्पेक्ट दिखाना चाहते हैं। शत्रु सेना के हथियारबंद वीरों की कतारों को चीरते हुए युधिष्ठिर सीधे पितामह भीष्म के पास पहुंचे और झुककर उनके चरण छू लिए। फिर बोले, पितामह हमने आपके साथ लड़ने का दुस्साहस कर लिया, कृपया हमें युद्ध की अनुमति दीजिए और आशीर्वाद भी कि हम युद्ध में विजयी प्राप्त हों। तो उन्होंने क्या मांगा कि भाई हमने आपसे लड़ने का दुस्साहस कर लिया है, कृपया हमें अनुमति, आप हमें परमिशन दो कि हम लड़ाई करें और आशीर्वाद भी दो कि हम जीत भी जाएं। तो भीष्म क्या बोले, भीष्म बोले, बेटा युधिष्ठिर मुझे तुमसे यही आशा थी, मैं स्वतंत्र नहीं हूँ, मतलब मुझे एक्सपेक्टेड था कि तुम आओगे मेरे पास और मैं आज़ाद नहीं हूँ, विवश होकर मुझे तुम्हारे विपक्ष में रहना पड़ रहा है, मैं बहुत मजबूर हूँ जो मुझे इस साइड रहना है, फिर भी मेरी यही कामना है कि रण में विजय तुम्हारी हो, फिर भी मेरी यही इच्छा है कि जीतो तुम ही। अब भीष्म की आज्ञा और आशीर्वाद प्राप्त लेने के बाद युधिष्ठिर आचार्य द्रोण के पास गए और परिक्रमा करके उनको दंडवत किया। भाई किसके पास? पहले भीष्म पितामह के पास, फिर गए अपने गुरु के पास। कौन थे गुरु? द्रोणाचार्य, द्रोण। उनके परिक्रमा उनके आस तरफ घूमे और दंडवत लेट के उनको प्रणाम किया।
आचार्य ने आशीर्वाद देते हुए कहा, मैं भी कौरवों के अधीन हूँ, उनका साथ देने में विवश हूँ, फिर भी मेरी यही कामना है कि जीत तुम्हारी ही हो। अब उन्होंने भी क्या कहा कि मैं भी मजबूरी में इस तरफ लड़ रहा हूँ और अंदर से मेरी इच्छा ये है कि तुम जीतो। आचार्य द्रोण ने से आशीष लेकर धर्मराज ने आचार्य कृप एवं मद्रराज शल्य के पास जाकर उनके भी आशीर्वाद प्राप्त किए और सेना में लौट आए। अब सबकी परमिशन ले ली थी। युद्ध शुरू हुआ तो पहले बड़े योद्धाओं में द्वंद द्वंद होने लगा। अब युद्ध हो चुका था शुरू। बराबर की ताकत वालों एक जैसे ही हथियार लेकर दो दो की जोड़ी में लड़ने लगे। बराबर बराबर वाले लोगों के बीच में लड़ाई हुई। अर्जुन के साथ भीष्म लड़ाई हुई। अब सात्विक के साथ कृतवर्मा और अभिमन्यु बृहत्पाल के साथ भिड़ गए। अब सबके अपने अपने दुश्मन सबको पता चल गए थे। भीमसेन जो थे वो दुर्योधन से जा भिड़ा। युधिष्ठिर शल्य के साथ लड़ने लगे। धृष्टद्युम्न ने आचार्य द्रोण पर सारी शक्ति लगाकर हमला बोल दिया और इसी प्रकार प्रत्येक वीर युद्ध धर्म का पालन करता हुआ द्वंद्व करने लगा। अब सब एक एक करके सबसे लड़ाई चल रही है। अब भीष्म के नेतृत्व में कौरव वीरों ने दस दिन तक युद्ध किया। अब भीष्म की लीडरशिप में जो कौरव थे उन्होंने दस दिन तक लड़ाई कंटिन्यू रखी और दस दिन के बाद भीष्म आहत हुए और द्रोणाचार्य सेनापति नियुक्त किए गए। अब दस दिन के बाद क्योंकि अर्जुन थे एक तरफ, तो अर्जुन ने उनको थोड़ा सा मतलब आहत हो गए, मतलब हर्ट हो गए, चोट वोट लग गई उनके ज़्यादा, एजेड तो थे ही बेचारे। तो अगला जो लीडर बना वो कौन बना? द्रोणाचार्य, क्योंकि अभी तक मरे नहीं थे, जब तक मरेंगे नहीं तब तक कौन नहीं आएगा मैदान में? कर्ण नहीं आएगा। द्रोणाचार्य भी जब क्या थे, खेत रहे, मतलब भाई जब उनके चोट लग गई तो कर्ण को सेनापति ग्रहण करना पड़ा। सेनापतित्व मतलब अब आ गया था कर्ण। सत्रहवें दिन की लड़ाई में कर्ण का भी स्वर्गवास हो गया। अब इन्होंने बहुत ही शॉर्ट में बताया है, बट थोड़ी सी कहानी मैं आपको बता देता हूँ कि कर्ण ऐसा था जिसको हराना नियर इम्पॉसिबल था, कर्ण को कोई नहीं हरा सकता था, ये बात श्री कृष्ण अच्छे से जानते थे। तो होता क्या है, लड़ाई के बीच में कर्ण का ना जो पहिया था, जिसमें रथ का पहिया था, वो फंस जाता है जमीन में। तो वो सिंपल सी बात है, पहले की लड़ाई में बहुत ही वो माना जाता था कि यार एक रूल्स थे, बहुत रूल्स एंड रेगुलेशंस वाली लड़ाई होती थी। तो उसने बोला कि ठीक है मैं उतर रहा हूँ एक मिनट के लिए अपना ये रथ निकालने के लिए, फिर लड़ाई कंटिन्यू करेंगे। श्री कृष्ण ये बात जानते थे कि यही मौका है। जैसे ही वो उतरा, उन्होंने अर्जुन को उपदेश दिया कि अर्जुन तो तीर चलाओ। अर्जुन ने मना किया, बट फिर भी उन्होंने कहा तीर चलाओ, और चला दिया। और इस तरीके से कर्ण को मारा गया, वरना कर्ण को मार ही नहीं सकते थे, वो इतना शक्तिशाली था। और उसके बाद श्री कृष्ण ने अपने असल रूप में आके उसको सारी चीज़ समझाई। अठारह दिन तक ये लड़ाई चली। अब बस इसी के साथ हमने ये चैप्टर कर लिया समाप्त। अगला पढ़ेंगे पहला, दूसरा और तीसरा दिन, वो नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो फटाफट चैनल को कर दो सब्सक्राइब, टेंशन नहीं लेने का, क्वेश्चन आंसर्स भी आपको मिल जाएंगे इसी चैनल पे, ठीक है। वीडियो को लाइक कर देना जाने से पहले। मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए। Bye bye.